नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग STATIC GK portion cover कर रहे थे RRB NTPC exam के लिए, जो कि आपका ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसमें हम लोग वही सारे टॉपिक्स को देख रहे हैं जो कि आपके एग्जाम के cbt-1 में आपसे पूछे जा रहे हैं। तो इसके पहले देखिए जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए STATIC GK का, तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका मिल जाएगा, तो वहाँ जाकर आप लोग प्रीवियस सारे वीडियो को देख सकते हैं। और आप लोग जो है इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को आप लोग अच्छे से देखना, क्योंकि जो है इनसे आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे ही जा रहे हैं आपसे। और इसके अलावा देखिए pdf भी हमने आपको ऑलरेडी ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है STATIC GK का, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहाँ जाकर आप लोग pdf को बाई कर सकते हैं। और इसके अलावा देखिए जितने भी पहले सब्जेक्ट जो आपको हमने ऑलरेडी करा दिया आपके, जैसे कि आपका STATIC GK था, general science का आपका हो गया, इसके अलावा कंप्यूटर environment और साथ में करंट अफेयर का, तो इन सभी का जो है आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ जाकर आप लोग इसे बाई कर सकते हैं और साथ में वीडियो को भी देख सकते हैं। तो सभी का लिंक आपको मिल जाएँगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो आज जो है हम लोग जितने भी SPORTS PERSON हैं और वो जिस भी FIELD से अपना एसोसिएटेड है, यानी कि जो स्पोर्ट्स है वो एसोसिएटेड है, तो वो हम लोग देखेंगे। और ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके जो एग्जाम हो रहे हैं NTPC का, तो इसमें भी आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इससे। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन आपका है, जो प्रीवियस ईयर में आपके पूछे गए थे कि with which sport is Karnam Malleswari is associated, तो कर्नाम मल्लेश्वरी जो होती है किस स्पोर्ट से एसोसिएटेड है, तो इसका देखिए राइट आंसर है आपका option D, that is weight lifting. तो कर्नाम मल्लेश्वरी जो है तो ये जो है एक इंडियन ये वेट लिफ्टर है, जो कि इन्होंने देखिए ये फर्स्ट ऐसे इंडियन वुमेन थी कि जिन्होंने मेडल जीता था ओलंपिक्स के गेम में। और देखिए इनको जो है 1995 में इनको राजीव गांधी खेल रत्न भी अवार्ड दिया जा चुका है, जो कि इंडिया का हाईएस्ट स्पोर्टिंग अवार्ड है। इसके अलावा जो है इनको 1999 में इनको जैसे जो पद्मश्री अवार्ड है तो ये भी से इनको नवाजा गया हुआ है। तो आप लोग इसको भी याद रखना। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया हुआ है एग्जाम में आपका कि जैसे कर्नाम मल्लेश्वरी जो है तो ये इनका रिकॉर्ड किससे है, तो ये जो है ये पहले ऐसे इंडियन वुमेन है कि जिन्होंने ओलंपिक गेम्स में मेडल जीता था। और ये किससे एसोसिएटेड है, तो ये आपका वेट लिफ्टिंग से आपका हो जाएगा। तो देखिए जितने भी SPORTS PERSON है और उनके जो भी गेम्स है जो एसोसिएटेड है इनसे, तो यहाँ पे हमने लिस्ट पूरा तैयार किया हुआ है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं टोटल जितने भी SPORTS PERSON है और जो FIELD उनकी है यहाँ पे। और ये सारा चीज़ आपको pdf में आपको मिल जाएगा, आप लोग देख सकते हैं जो STATIC GK का pdf है तो उसमें आपको ये सारे लिस्ट वहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम देखेंगे, यहाँ पे देखिए आपका दिया हुआ है बैडमिंटन प्लेयर का, तो जितने भी इंडिया में इंपॉर्टेंट बैडमिंटन प्लेयर है तो यहाँ पे लिस्ट आपका दिया हुआ है। ऐसे तो बहुत सारे प्लेयर्स हैं, लेकिन जो हाईलाइटेड में रहते हैं जिनका आप लोग सुनते रहते हैं तो उनका आपको एटलीस्ट जरूर याद रखना है। तो जैसे आपका देखिए पीवी सिंधु आपका हो गया, प्रकाश पादुकोण हो गया, पारुपल्ली कश्यप हो गया, साइना नेहवाल हो गया, तो इन सभी का तो नाम आपने सुना ही होगा। तो ये सारे जो है फेमस बैडमिंटन प्लेयर है। तो इसके अलावा और भी आप लोग याद रखना, जैसे कि इसमें आपका है अनूप श्रीधर, इसके अलावा अपर्णा पोपट हो गया, ज्वाला गुट्टा हो गया और किदाम्बी श्रीकांत आपका, तो ये भी फेमस है। इसके अलावा अश्विनी पोनप्पा हो गया और सैयद मोदी हो गया। तो ये सारे जो है फेमस टेनिस फेमस बैडमिंटन प्लेयर है इंडिया की तरफ से।
तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ करने की उतना नहीं है, बस आप लोग इसको एक दो बार अगर आप लोग राइमिंग बना के आप लोग पढ़ते हैं, जैसे आपका पीवी सिंधु हो गया, प्रकाश पादुकोण, पारुपल्ली कश्यप, साइना नेहवाल हो गया, और इसके अलावे इसमें आपका जो इंपॉर्टेंट एक और आपका है इसमें दैट इज़ वो आपका किदाम्बी श्रीकांत है। तो ये सारे जो फेमस बैडमिंटन प्लेयर है तो इनका तो नाम आपने सुना ही होगा, बाकी और दो बार आप लोग पढ़ लीजिएगा तो आपको याद हो जाएंगे। इसके अलावा देखिए टेनिस के जितने भी प्लेयर है जो इंडिया में फेमस है, तो उसमें आपको जैसे सानिया मिर्जा के बारे में आपने सुना ही होगा, लिएंडर पेस का भी आपने नाम सुना होगा इनका। इसके अलावा महेश भूपति और उसके बाद एक और है फेमस है जो कि आपका इसमें रोहन बोपन्ना है। तो ये ज़रा ये सारे फेमस टेनिस प्लेयर है इंडिया के, तो इनको तो याद आपको रखना ही है। इसके अलावा जो और भी जो फेमस प्लेयर है टेनिस के, तो इसमें आपका जैसे हो गया विजय अमृतराज आपका हो गया, युकी भांबरी हो गया, और इसके अलावा अशोक अमृता और सोमदेव देववर्मन आपका हो गया। तो ये सारे फेमस टेनिस प्लेयर है। इसके बाद देखिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं फेमस हॉकी प्लेयर का। तो देखिए हॉकी प्लेयर के लिस्ट में जो आपका सबसे पहले नाम आपका आएगा तो वो मेजर ध्यानचंद तो है ही, ये तो सभी को पता ही होगा। इसके अलावा जो और भी फेमस प्लेयर है तो इन सभी को आपको नाम याद रखना है इनका, जैसे आपका धनराज पिल्लई हो गया, सरदार सिंह हो गया, अजीत पाल सिंह हो गया, इसके अलावा पी आर श्रीजेश हो गया। इसके बाद फिर देखिए शंकर लक्ष्मण आपका हो गया, वीरेंद्र लकरा हो गया, दीपिका ठाकुर आपका हो गया, और फिर रानी रामपाल जो कि ये भी आपका फेमस है, ये भी फेमस है आजकल, तो इनका भी नाम रिसेंटली आपका आते रहते हैं, तो इसको भी आप लोग याद रखना। इसके अलावा का धनराज पिल्लई आपका हो गया। तो ये सारे जो है आपके फेमस हॉकी प्लेयर हैं इंडिया की तरफ से। तो आप लोग जो है इसको बस एक दो तीन बार आप लोग पढ़ लीजिएगा तो आप लोग इसका याद हो जाएंगे आपको। इसका कोई ट्रिक नहीं है कि आप लोग इसको याद कर सके, बस आप लोग नाम सुनते रहिए और इसको बार बार आप लोग रिपीट करते रहिएगा, देखते रहिएगा, तो आपको याद हो जाएंगे। और वहीं पे देखिए फेमस जो फुटबॉल प्लेयर है इंडिया के, तो जिसमें कि सबसे जो मेजर फेमस इसमें आपका है वो है सुनील छेत्री है। तो ये तो आपका जैसे पूछा है भी, बहुत सारे एग्जाम में पूछे भी गया है इसके रिलेटेड, तो ये तो आपको याद रखना ही है। इसके अलावा और भी जो इंपॉर्टेंट जो फुटबॉल प्लेयर है, जैसे कि आपका बाईचुंग भूटिया आपका हो गया, इसके अलावा नेविली डिसूजा आपका हो गया, उसके बाद चुन्नू गोस्वामी आपका हो गया, फिर है जे जे लेपलेखा आपका हो गया, इसके बाद आपका है गुरप्रीत सिंह संधू, उसके बाद फिर आपका मोहम्मद सलीम और रोबिन सिंह। तो ये जो है सारे फेमस है फुटबॉल प्लेयर है इंडिया की तरफ से। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका यहाँ पे लिस्ट है शूटिंग का, यानी कि जो शूटर शूटर होते हैं, जो इंडियन शूटर्स होते हैं यहाँ पे, जो कि बहुत सारे गेम्स में पार्टिसिपेट भी करते हैं या ओलंपिक गेम्स में, कॉमनवेल्थ गेम्स में, तो उसमें आपका जो सबसे फेमस आपका है तो वो है आपका दैट इज़ अभिनव बिंद्रा है। तो ये तो काफ़ी नाम फेमस है इनका, तो ये आपको याद होगा ही होगा। इसके अलावा और भी जो फेमस शूटर है इंडिया की तरफ से, तो वो आपका जैसे गगन नारंग आपका हो गया, इसके अलावा राजविंदर सिंह राठौर आपका हो गया, इनका नाम भी आपने सुना ही होगा। इसके अलावा जीतू राय आपका हो गया। तो ये जो है फेमस है जो कि इंडियन शूटर्स है। इसके अलावा और भी नाम आपको याद रखने होंगे, जैसे कि आपका विजय कुमार हो गया, अंजलि भागवत आपका हो गया, हिना सिद्धू हो गया, इसके अलावा मंजीत सिंह संधू हो गया, और इसके बाद फिर आपका राही सरनोबत हो गया और अपूर्वी चंडेला हो गया। तो इन सारे को आपको नाम याद रखना है किसी तरह से, ये सारे जो फेमस शूटर्स हैं इंडिया के।
फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका रेसलिंग से रिलेटेड है, जितने भी इंडिया में जो भी रेसलर्स है, जैसे कि इसमें आपका नाम पूछा जाता है। तो आज देखिए क्वेश्चन आपका पूछा गया था सुशील कुमार का, तो ये आपका आज ही के शिफ्ट में पूछे गए थे क्वेश्चन आपके, ये कल गए शायद फोर जनवरी के शिफ्ट में पूछे गए थे क्वेश्चन आपका ये। तो सुशील कुमार आपका हो गया जो कि फेमस रेसलर है। इसके अलावा योगेश्वर दत्त भी है, जिनका भी नाम आपने सुना होगा। इसके अलावा साक्षी मलिक है, ये भी फेमस है। और इसके बाद फिर गीता फोगट आपका है। तो ये सारे जो है फेमस है, तो आपको एटलीस्ट इनका तो नाम याद रखना ही है। इसके अलावा जैसे और भी है, जैसे बजरंग पुनिया आपका हो गया, बबीता कुमारी हो गया, विनेश फोगट हो गया, इसके अलावा नरसिंह पंचम यादव और संदीप तोमर हो गया। तो ये सारे जो फेमस रेसलर है इंडिया के। फिर इसके अलावा देखिए जो फेमस एथलीट्स है, एथलीट्स यहाँ पे मतलब कि इसमें देखिए बहुत सारे होते हैं, जैसे कि आपका कुछ स्प्रिंटर होते हैं, कुछ आर्चरी से रिलेटेड होते हैं, कुछ लॉन्ग जंप, कुछ स्प्रिंट से रिलेटेड होते हैं। तो ये सारे चीज़ आपका यहाँ पे दिया हुआ है जो एथलेटिक प्लेयर है इंडिया की तरफ से। तो पहला आपका जैसे पीटी उषा है, जो कि ये फेमस है आपका, तो ये स्प्रिंटर है यानी कि धावक है। इसके बाद फिर अगला देखिए दीपिका कुमारी है, तो दीपिका कुमारी ये भी आपका काफ़ी फेमस है, ये आर्चरी से रिलेटेड है, यानी कि जो तीरंदाजी होता है तो उसके ये फेमस खिलाड़ी है जो कि दीपिका कुमारी, आपका कई बार पूछा भी गया एग्जाम में, तो आप लोग जो इसको जरूर याद रखना। इसके अलावा देखिए मिल्खा सिंह आपका है, तो ये भी स्प्रिंटर आपका, ये भी काफ़ी फेमस है, इसका आपने मूवी भी देखा होगा। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका अंजू बॉबी जॉर्ज है, तो अंजू बॉबी जॉर्ज है तो ये लॉन्ग जंप से एसोसिएटेड है। फिर इसके बाद ड्यूटी चंद है, तो ये देखिए ये भी स्प्रिंटर है यानी कि धावक है। फिर इसके बाद देखिए ललिता बब्बर भी आपका है, तो ये ट्रैक और फील्ड एथलेटिक्स है। फिर उसके बाद देखिए इंद्रजीत सिंह है, तो ये जो है शॉर्ट पुट है, यानी कि शॉर्ट पुट थ्रो करते हैं, जो कि गोला फेंक आपका रहता है यहाँ पे। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका मोहम्मद अनास है, तो ये जो है रनिंग करते हैं। इसके अलावा देखिए जिनसन जॉनसन जो है तो ये स्प्रिंटर है। फिर उसके बाद अगला देखिए आपका कमलजीत संधू है, तो ये भी स्प्रिंटर है। और नीरज चोपड़ा जो कि आपका काफ़ी फेमस है, इन्होंने बहुत सारा रिकॉर्ड भी बनाया हुआ है, तो इनका नेम हमेशा हाईलाइटेड रहता है। तो ये जो है जेवलिन थ्रोअर है। तो इन सभी का नाम आपको जो है जरूर याद रखने हैं। फिर इसके बाद देखिए बॉक्सिंग प्लेयर का हम देखते हैं जो कि इंडिया में जो काफ़ी फेमस है, तो जिसमें कि आपका विजेंद्र सिंह एक फेमस है, और इसके अलावे मैरी कॉम है जो कि ये भी फेमस है, इनका नाम आपने सुना ही होगा। इसके अलावे जो और भी नाम आपको याद रखना है, जैसे कि आपका शिव थापा हो गया और जोरब थंगा हो गया। तो ये सारे जो है फेमस बॉक्सिंग प्ले बॉक्सर है इंडिया के। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका अगला कैटेगरी जो है तो वो है वेट लिफ्टर का, यानी कि जो वेट लिफ्टिंग करते हैं, आप देखते होंगे कि जो भार उठाते हैं, तो इसमें आपका जैसे कि मेन आपका इसमें सबसे फेमस आपका है तो वो है आपका दैट इज मीराबाई चानू, ये आप लोग याद रखना, ये आपका हमेशा पूछा ही जाता है। इसके अलावा कर्णम मल्लेश्वरी का जो कि आपसे अभी क्वेश्चन में भी पूछा गया था, तो ये दो नाम तो आपको याद रखना, ये दोनों जो है वेट लिफ्टर है, मीराबाई चानू और एक आपका है कर्णम मल्लेश्वरी। इसके अलावा और भी जो रिलेटेड है आपके वेट लिफ्टर में, तो इसमें आपका जैसे प्रतिमा कुमारी हो गया, इसके अलावा कुंजा रानी देवी हो गया, फिर इसके अलावा देखिए सतीश शिवालिंगम आपका हो गया और विकास ठाकुर आपका हो गया। तो ये सारे जो है फेमस वेट लिफ्टर है इंडिया की तरफ से।
फिर अगला देखिए आपका गोल्फ से जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके हैं, जैसे कि आपका हो गया यहाँ पे जीव मिल्खा सिंह आपका हो गया, ये अदर पर्सन है। फिर इसके बाद आपका गगनजीत भुल्लर आपका हो गया, अनिर्बन लहिरी आपका हो गया जो कि फेमस गोल्फर है, ये आपका पूछा आता है तो ये आप लोग याद रखना इसका। इसके अलावा शिव चौरसिया है, तो ये सारे जो है तो फेमस गोल्फ प्लेयर है इंडिया के। फिर इसके बाद देखिए और भी आपका दिया हुआ है नीचे फेमस टेनिस प्लेयर है, तो सॉरी टेबल टेनिस आपका यहाँ पे है। तो टेबल टेनिस में देखिए एक आपका काफ़ी फेमस नेम है जो कि आपका है मनिका बत्रा का, तो ये भी इनका न्यूज़ में, ये न्यूज़ में रहती हैं ये भी, तो आप लोग इसका जरूर याद रखना। इसके अलावा जैसे कि आपका सौम्यजीत घोष हो गया, इसके अलावा मौमा दास आपका हो गया, तो ये जो है फेमस टेबल टेनिस प्लेयर है इंडिया के। फिर इसके बाद स्क्वैश प्लेयर की यदि हम बात करते हैं तो स्क्वैश प्लेयर में देखिए सबसे मोस्ट मोस्ट जो फेमस आपका है तो वह है ज्योत्सना चिनप्पा है। इसके अलावा दूसरा है दीपिका पल्लिकल कार्तिक। फिर इसके बाद देखिए अगला कैटेगरी आपका है फेमस आर्चरी से, यानी कि जो तीरंदाजी करते हैं, तो जिसमें कि आपका दीपिका कुमारी ये काफ़ी फेमस आपका है ही। और दीपिका कुमारी आप लोग बताना कि ये कौन है, अभी इंडियन क्रिकेटर से भी इनका जैसे रिलेशन है, तो आप लोग बताना कि कोई ये किसके वाइफ है। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका क्वेश्चन यहाँ, अगला मतलब है जो फेमस आर्चरी प्लेयर है जिसमें कि आपका है जयंता तालुकदार है। इसके अलावा बम्बोइला देवी आपका है, तो ये भी आर्चरी है, मतलब आज तीरंदाजी करती है ये। इसके अलावा आपका डोला बनर्जी आपका हो गया, फिर लिम्बाराम आपका है, इसके बाद लक्ष्मी रानी माझी आपका हो गया, फिर मंगल शिव चांपिया और पूर्णिमा महतो आपका हो गया। तो ये सारे जो फेमस आर्चरी के प्लेयर है। फिर इसके बाद देखिए जिम्नास्ट यदि हम बात करते हैं जिसमें एक आपका सबसे फेमस है वह है दीपा कर्माकर, तो इनका नाम नेम आपने काफ़ी सुना होगा, तो ये फेमस जिम्नास्ट है इंडिया के। इसके अलावा दूसरा है दर्शन मंडल, तो इन दोनों का नाम आप लोग याद रखना। फिर अदर देखिए यहाँ पे और भी कैटेगरी आपके हैं जो कि और भी रिलेटेड आपके जो पूछे जा सकते हैं, जैसे जूडो की बात करते हैं तो जूडो के देखिए जो फेमस प्लेयर है एक वो है अवतार सिंह। और अगला देखिए आपका जैसे पंकज आडवाणी है, तो इनका भी नाम आपने सुना होगा बहुत बार, तो ये जो है फेमस बिलियर्ड्स और स्नूकर प्लेयर है। फिर अगला देखिए आपका प्रेमलता अग्रवाल, तो प्रेमलता अग्रवाल जो है तो ये फेमस माउंटेनियर है, यानी कि जो माउंटेन पे जो स्काइंग या डाइविंग करते हैं तो ये उसके हैं। फिर इसके अलावा देखिए दत्ता बबन भोकनल आपका जो है तो ये रोवर है। तो ये सारे कैटेगरी हैं आपके जो कि फेमस रिलेटेड आपके स्पोर्ट्स और जो भी प्लेयर एसोसिएटेड है उनसे। तो ये हमने लिस्ट तैयार किया हुआ है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है फ्रिक्वेंटली, तो आपको जो है इसको बार बार देखना है तो आपको ये याद हो जाएगा। और क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं इससे, तो ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन जो आपका पूछा गया था प्रीवियस एग्जाम में कि which of the following sports is the sports is the Korada Rama related. तो कोराडा रमना जो है तो कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? तो देखिए जो कोराडा जो कोराडा रमना है तो ये वेट लिफ्टर है इंडिया के। तो इन्होंने देखिए इन्होंने रिकॉर्ड भी बनाया हुआ था कोराडा रमा, इन्होंने देखिए गोल्ड मेडल इन्होंने जीता हुआ था, जो कि ये चैंपियनशिप हुई थी एस आई सेंटर पटियाला में। तो इसमें इन्होंने जो है मेंस कैटेगरी में 56 कैटेगरी में इन्होंने नेशनल जो senior national weight lifting championship हुई थी तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता हुआ था। फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पे दिया हुआ है कि identify the profession Professional Indian shooter from the following option. तो आपको जो है इसमें से ऑप्शन को चूज करना है कि कौन से जो है इंडिया के फेमस प्रोफेशनल इंडियन शूटर है। तो इसमें देखिए ऑप्शन आपका दिया हुआ है सुधा सिंह दिया हुआ है, इसके अलावा दूसरा देखिए आपका दिया हुआ है शिवानी कटारिया आपका दिया हुआ है, अंजलि भागवत दिया हुआ है आपका यहाँ पे। तो इसमें देखिए जो करेक्ट आंसर आपका है इसमें दैट इज अंजलि भागवत। तो अंजलि भागवत जो है तो ये इंडिया के जो कि फेमस प्रोफेशनल इंडियन शूटर है। इसके अलावा देखिए और भी जो ऑप्शन आपका दिया हुआ था इसमें, जैसे सुधा सिंह आपका दिया हुआ है, तो सुधा सिंह जो है ये ओलंपिक के एथलीट है। और वहीं पे आपका जिसमें कि शिवानी कटारिया जो आपका दिया हुआ है तो ये जो है इंडियन स्विमर है। तो ये सारा लिस्ट जो है आप लोग याद रखना, और इसके अलावा जो भी लिस्ट हमने आपको दिया हुआ है तो यदि आपको वो सारे याद रहेंगे तो आप लोग जो है इजीली आंसर को कर सकते हैं, क्योंकि आपको जो है सभी प्लेयर के उनका जो भी रिलेशन है उनका स्पोर्ट्स है तो वो आपको याद रखने होंगे, तभी आप लोग इस तरह के क्वेश्चन को कर सकते हैं। आपसे क्वेश्चन में किसी भी टाइप से पूछ सकता है कि कौन सा इसमें से फेमस इंडियन शूटर है, या फिर कोई कौन सा इसमें फेमस इंडियन जो टेनिस प्लेयर है या फुटबॉल प्लेयर है या चेस प्लेयर है, तो कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका है जो कि पूछा गया था यहाँ पे, क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि which which among the following is not an international golfer. तो इनमें से कौन सा एक जो है इंटरनेशनल गोल्फर नहीं है। तो ऑप्शन में देखिए आपका दिया हुआ है Shiv Chaurasia, Jason Day, Michael Bevan और अनिर्बन लहिरी दिया हुआ है इसमें। तो देखिए इसमें जैसे लिस्ट आपका दिया हुआ है इंटर गोल्फर का कि कौन सा नहीं है, तो इसमें माइकल बेवन जो आपका दिया हुआ तो ये जो है ये गोल्फर नहीं है, ये क्रिकेटर है इंडिया, मतलब ये ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर थे। तो ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। इसके अलावा जैसे आपका शिव चौरसिया आपका हो गया, जैसन डे आपका हो गया और अनिर्बन लहिरी जो आपका दिया हुआ है, तो ये सारे जो है फेमस गोल्फ प्लेयर है इंडिया के। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं जीव मिल्खा सिंह आपका हो गया गोल्फ के जो प्लेयर है, इसके अलावा गगनजीत भुल्लर आपका हो गया, अनिर्बन लहिरी हो गया और शिव चौरसिया आपका हो गया। तो ये सारे जो है लिस्ट आपको याद रखना। तो ये आपको देखिए लिस्ट आपको अच्छे से याद होना चाहिए, तभी जो है आप लोग कर सकते हैं इस तरह के क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन आपके घुमा फिरा के किसी भी टाइप से आपसे पूछे जा सकते हैं। अब इसमें देखिए जैसे कि आपका यहाँ पे दिया हुआ था, अब यहाँ पे आपका जैसे दिया हुआ था जैसन डे आपका दिया हुआ था, जैसन डे जो है ये ऑस्ट्रेलिया के प्रोफेशनल ये गोल्फर है, ये इंडिया के नहीं है लेकिन ये भी एक गोल्फ प्लेयर है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे दूसरा आपका जैसे था इसमें माइकल बेवन था, तो ये फॉर्मर ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर थे। तो आई होप कि ये सारा चीज़ आपको क्लियर हो गए होंगे। यहाँ पे आपसे जैसे प्रोफेशनल मतलब पूछा गया था कि इंटरनेशनल गोल्फर नहीं है, ये इंडिया का ही नहीं है, आपसे इंटरनेशनल मतलब कोई भी कंट्री का गोल्फ प्लेयर के बारे में पूछा गया था यहाँ पे। तो जिसमें कि आपका जेसन डे जो थे तो ये ऑस्ट्रेलिया के प्रोफेशनल गोल्फर थे, और बाकी जो इंडिया के जो फेमस गोल्फ प्लेयर है तो यहाँ पे लिस्ट आपका दिया हुआ है जीव मिल्खा सिंह, गगनजीत भुल्लर, अनिर्बन लहिरी और शिव चौरसिया। फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि in which of the following sports does the Bombayla Devi Bombayla Devi represent India. तो देखिए जो बम्बैला देवी है तो ये कौन से गेम से ये रिप्रेजेंट करती है इंडिया की तरफ से, तो ये देखिए एक आर्चरी प्लेयर है, यानी कि ये तीरंदाजी करती है। तो इसका जो है आंसर वन आपका हो जाएगा। तो आपको देखिए लिस्ट याद रखने होंगे सारे चीज़ों को, तभी आप लोग इस तरह क्वेश्चन को कर सकते हैं।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपसे पूछा गया था कि कि which of the following which of the following sports person is not correctly match with their respective discipline. तो कौन सा इसमें जो है कि जो रिप्रेजेंट नहीं किया गया SPORTS PERSON का और जो वो डिसिप्लिन से बिलोंग करते हैं। तो इसमें देखिए आपका दिया हुआ जीतू राय शूटिंग, तो देखिए जीतू राय जो है ये फेमस शूटर है, तो ये आपका करेक्ट दिया हुआ है। दीपा कर्माकर जो होती है इंडियन जिम्नास्ट है ये, तो ये भी आपका करेक्ट इसमें दिया हुआ है। इसके अलावा पीवी सिंधु आपका दिया हुआ है, तो ये बैडमिंटन प्लेयर है, तो ये भी आपका सही है। इसके अलावा जैसे साक्षी मलिक आपका दिया हुआ है, तो इसमें देखिए बॉक्सिंग आपका दिया हुआ है, जो कि आपका ये गलत है। तो साक्षी मलिक जो है तो ये इंडियन के ये रेसलर है, तो इन्होंने देखिए 2016 का जो ओलंपिक गेम्स हुआ था तो इन्होंने जो है उसमें, अ, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ था। तो इससे इन्होंने एक इतिहास रच दिया था। ये पहली ऐसी फीमेल रेसलर बन गई थी कि जिन्होंने जो है ओलंपिक्स में कोई भी मेडल जीता था। तो इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ था 2016 का जो ओलंपिक हुई थी उसमें। तो इसमें देखिए जो करेक्टली मैच आपका नहीं है तो वह है साक्षी मलिक, जो कि ये बॉक्सर नहीं है, रेसलर है। तो इस तरीके से देखिए और भी जो इंपॉर्टेंट जितने भी प्लेयर्स है और बाकी जो किस फील्ड से वो रिलेशन है, कोई डिसिप्लिन से वो बिलोंग करते हैं, तो आपको जो इसको अच्छे से याद रखने होंगे, तभी आप लोग इस तरह के क्वेश्चन को कर सकते हैं और ऑप्शन को एलिमिनेट आप लोग कर सकते हैं। तो लिस्ट हमने आपको ऑलरेडी दे दिया है, जितने भी इंपॉर्टेंट फेमस प्लेयर है इंडिया के जो SPORTS PERSON से रिलेटेड आपके हैं, तो आप लोग जो इन सभी को याद कर लेना। और ये पीडीएफ में आपका सारा इंक्लूडेड है STATIC GK वाले पोर्शन में, तो आप लोग उसको देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है आपका STATIC GK का। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी तरीके से आगे भी आपका ये सेशन चलता रहेगा एग्जाम तक, और साथ में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके रहेंगे STATIC GK का, तो वो आपको हम कवर करते चलेंगे। तो आपका जो है एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिलेंगे इनसे। और पीडीएफ हमने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है इन सभी का, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।